Hello traders, welcome back to your learning channel knowledge of stock market. दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ा, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी के ऑप्शंस की स्ट्रेटेजी। मतलब आज की जो वीडियो होने वाली है वो ऑप्शन स्ट्रेटेजी के ऊपर होने वाली है कि हम ऑप्शंस में कैसे ट्रेड करें, वहां पर कैसे पैसा बना सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, तभी आपको स्ट्रेटेजी समझ में आएगी। आधी अधूरी वीडियो देखकर जाओगे तो स्ट्रेटेजी बिल्कुल समझ में नहीं आएगी और आप अप्लाई करोगे तो पैसा लॉस होगा। इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। स्ट्रेटेजी अच्छी लगेगी, समझ में आएगी तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, और अच्छी नहीं लगे तो वीडियो को जरूर डिसलाइक कर सकते हैं आप, राइट। तो पर वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, तभी आपको जो मैं बताने वाला हूँ वो चीज़ आपके माइंड में घुसेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने टॉपिक की ओर। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब के बटन को जरूर दबा दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, ताकि आपको आने वाले सभी ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो, चाहे वो टेक्निकल हो, फंडामेंटल हो, स्ट्रेटेजीज हो, मतलब Stock market से रिलेटेड हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप ये वीडियो सारी फ्री में देख सकें। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं अपनी स्ट्रेटेजी की ओर। तो दोस्तों, इस स्ट्रेटेजी में हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें ट्रेंड को आइडेंटिफाई करना है, राइट। ये ऑप्शन की स्ट्रेटेजी है, तो सबसे पहले ऑप्शन बाइंग की, चाहे वो पी बाय करो या सी बाय करो, ऑप्शन बाइंग की स्ट्रेटेजी है। तो हमें ट्रेंड को आइडेंटिफाई करना है। तो हमें जब मार्केट का ट्रेंड आइडेंटिफाई करना है तो इसके लिए हमें स्पोर्ट का चार्ट या फिर इंडेक्स का चार्ट यूज करना होता है, जो कि आपको कम से कम 15 मिनट या फिर 30 मिनट के टाइम फ्रेम पे ओपन करके यहाँ पर ट्रेंड को आइडेंटिफाई करना कि आखिर मार्केट में ट्रेंड चल क्या रहा है, राइट। तो आप यहाँ देखोगे मार्केट में ट्रेंड डाउन साइड चल रहा है, कंसोलिडेशन होते हुए, मतलब ऊपर नीचे जाते हुए मार्केट का फाइनल ट्रेंड तो डाउन साइड ही है। तो इसका मतलब हमें रिस्क ना लेते हुए पी को बाय करने की स्ट्रेटेजी यहाँ पर अपनानी चाहिए, राइट। डाउन साइड ट्रेड चल रहा है तो, तो यहाँ पर हमें ट्रेंड का पता चल गया। अब हमें क्या करना है कि एट द मनी के ऑप्शंस पर ही हमें ट्रेड करना है। मतलब अगर मार्केट 16,500 पर चल रहा है तो 16,500 का ही पी को ऐड करना है या फिर सी को ऐड करना है। अगर शॉर्ट कर रहे हैं तो पी को बाय करना है और लॉन्ग जा रहे हैं तो सी को बाय करना है, राइट। तो 16,500 मार्केट चल रहा है तो मैंने यहाँ पर 16,500 का पी यहाँ पर ऐड करके रखा है, राइट दोस्तों। यहाँ पर एक मिनट, 16,500 का पी यहाँ पर मैंने ऐड करके रखा हुआ है। ये मैं इसको थोड़ा बड़े टाइम बड़े स्क्रीन पर ओपन कर लेता हूँ। तो ये हमारे सामने 16,500 का जो पी है वो ओपन हो चुका है, राइट दोस्तों। इसको हमें क्या कर लेना है, इसको हमें ओपन कर लेना है 3 मिनट के टाइम फ्रेम पे, क्योंकि हम scalping करने वाले हैं, यहाँ पर जल्दी जल्दी पैसा बनाने वाले हैं और स्टॉप लॉस छोटा रखने वाले हैं, तो इसलिए 3 मिनट टाइम फ्रेम इंट्राडे के लिए बहुत अच्छा होता है, खासकर scalping के लिए, राइट दोस्तों।
तो यहाँ पर हमें scalping के लिए तीन मिनट का टाइम फ्रेम यूज करना है, ठीक है। अब हम आगे क्या करना है, हमें यहाँ पर दो इंडिकेटर का यूज करना है। पहला इंडिकेटर है हमारा मूविंग एवरेज, राइट दोस्तों, मूविंग एवरेज। इसका जो सेटिंग है, इसके पीरियड को हमें कर देना है यहाँ पर 14, सॉरी 14 नहीं 12 करना है, इसके पीरियड को 12 करना है। और जो सिंपल है ना, यहाँ पर एक्सपोनेंशियल को रख देना है, राइट। तो हमारा यहाँ पर ई एम ए बन जाएगा ये। और कलर तो चाहे आप चेंज कर सकते हो, मैं ब्लैक कर देता हूँ ताकि हमें दिखे आसानी से, ठीक है। ये हो गया पहला अपना इंडिकेटर। दूसरा जो हमें अप्लाई करना है उसको बोलते हैं प्रीटी गुड ऑक्सीलेटर, ठीक है। वो एक ऑक्सीलेटर है दोस्तों। अब जैसे यहाँ पे पी आर ई लिखेंगे आपको यहाँ पर दिख जाएगा प्रीटी गुड ऑक्सीलेटर। जैसे आप पे क्लिक करोगे नीचे आपको एक आर एस आई की तरह इंडिकेटर लगता हुआ दिखाई देगा, जिसको हम बोलते हैं प्रीटी गुड ऑक्सीलेटर। ये भी एक ऑक्सीलेटर है जो कि मार्केट के मोमेंटम को शो करता है कि मार्केट ओवर बाउट है या फिर ओवर सोल्ड है, राइट, जैसा कि आर एस आई काम करता है। इसकी सेटिंग पे हमें जाना है। सेटिंग पे जो चौदह लिखा है दोस्तों, इस चौदह को हमें कर देना है दस, ठीक है, और कुछ छेड़छाड़ नहीं करनी, फिर ओके कर देना है। तो ये हो गया हमारा सेटअप रेडी, ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमारा सेटअप रेडी हो गया है। अब हम आगे बात करेंगे कि हमें ट्रेड क्या करना है, आई I mean mean, हमारे सिग्नल्स कहाँ पे जनरेट होंगे, मतलब हमें कहाँ पर इस ऑप्शन को बाय करना है, ठीक है। तो चलिए आज का ही मार्केट हम देख लेते हैं। ये मेरे सामने आज की जो कैंडल्स ओपन है यहाँ पर। तो दोस्तों आपको जो एक्सीलेटर दिख रहा है यहाँ पर एक लाइन दिख रही होगी ये वाली, राइट, इसको बोलते हैं हम जीरो लाइन। तो जब भी हमें बाइंग सिग्नल लेना है तो ये जो ये लाइन है एक्सीलेटर की, जो ये मूविंग मूव हो रही है, ये जीरो लाइन को नीचे से ऊपर की ओर जब ब्रेक कर रही हो, राइट, मतलब ये मूव करते हुए इस लाइन को नीचे से ऊपर की ओर जा रही हो, तब हमारा यहाँ पर एक सिग्नल कैंडल जनरेट होती है, ठीक है। जैसे कि हम यहाँ पर देख सकते हैं नौ बयालीस के टाइम पर, नौ बयालीस की कैंडल जो है दोस्तों यहाँ पर ये वाली कैंडल नौ छत्तीस, उसके बाद नौ उनचालीस, फिर ये नौ बयालीस, ये नौ बयालीस की जो ग्रीन कलर की कैंडल आपको दिख रही है ये हमारी सिग्नल कैंडल है और यही हमारी एंट्री कैंडल को, मतलब हमारी एंट्री पोजीशन को बताएगी हमें एंट्री कहाँ पे लेना है। जैसे जैसे ही ये नीचे से ऊपर की ओर गया तो हमें सिग्नल मिल गया कि हमें बाय करना है, राइट। ऑक्सीलेटर जैसे ही जीरो लाइन को ऊपर की ओर ब्रेक कर रहा है नीचे से, तो हमें यहाँ पर बाय सिग्नल मिल गया। अब हमें बाय करना कहाँ पर है दोस्तों, हमें बाय करना है जो हमारी नौ बयालीस कैंडल है। आप यहाँ पर देखो इस जगह पर, यहाँ पर हमें ओपन हाई लो क्लोज सब दिखाता है, ठीक है। तो आप इसका हाई देखोगे छब्बीस पॉइंट नाइन, तो मतलब हमें यहाँ पर बाइंग एक या दो रुपए ऊपर, मतलब सत्ताईस या अट्ठाईस रुपए पर हमें यहाँ पर अपनी बाइंग करनी है, राइट। और स्टॉप लॉस कहाँ रखना है, इसी कैंडल के लो पर, राइट दोस्तों, इसी कैंडल पे लो पर, मतलब बाईस रुपए के पर अपना स्टॉप लॉस रखना है। तो आप देख सकते हो सिर्फ छह रुपए का स्टॉप लॉस लेने के बाद आपको ये कंसोलिडेशन होते हुए आपका स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ अभी। कंसोलिडेशन होते हुए आपको यहाँ पर थर्टी सिक्स, मतलब कि वन इज टू टू का रेशियो यहाँ पर आपको मिल गया, वन इस टू टू का प्रॉफिट हो गया और आप निकल गए। मतलब नौ बयालीस पे आपने ट्रेड ली और दस छः पे, मतलब कि पंद्रह मिनट में आपकी ट्रेड कंप्लीट हो गई, वन इस टू टू का यहाँ पर आपने प्रॉफिट बुक कर लिया। चलिए एक तो सिग्नल कंप्लीट हो गया, अब अगले सिग्नल, सिग्नल का वेट करते हैं। अब देखोगे आप यहाँ पर, यहाँ पर आपने देखा कि जो दस अड़तालीस की कैंडल है, राइट दोस्तों, ये वाली कैंडल जो दस अड़तालीस की कैंडल है, यहाँ पर हमें देख सकते हैं कि जीरो लाइन को ब्रेक कर रही है ऊपर की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पर इसका जो हाई है तैंतीस रुपए है और लो है अट्ठाईस रुपए, तो मतलब कि हमें चौंतीस रुपए पे बाइंग करनी है और अपना जो स्टॉप लॉस है सत्ताईस अट्ठाईस रुपए पर यहाँ पर रखना है, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस छह से सात पॉइंट का फिर से होने वाला है। अपने इतना स्टॉप लॉस रखा, बट क्या हुआ, हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया। तो हम अभी क्या लॉस में है? नहीं, सिर्फ छह पॉइंट का स्टॉप लॉस हिट हुआ, बल्कि हम यहाँ पर बारह पॉइंट का प्रॉफिट ले चुके हैं, ठीक है। एक बार स्टॉप लॉस हिट हो गया, आगे बढ़ते हैं, अगला सिग्नल जनरेट करते हैं, राइट दोस्तों। अभी यहाँ पर सिग्नल जनरेट नहीं हुआ। अब आप यहाँ पर देखोगे यहाँ पर कितना अच्छा सिग्नल यहाँ पर जनरेट हुआ, ठीक है। कितने बजे की कैंडल पे? बारह बारह की कैंडल पे, राइट दोस्तों। बारह बारह की कैंडल जब यहाँ पर सिग्नल जनरेट हुआ, इसका हाई आप देखोगे तो सोलह रुपए है और लो आप देखोगे चौदह रुपए दो पैसा। तो मतलब कि यहाँ पर सिर्फ दो से तीन रुपए का स्टॉप लॉस है यहाँ पर आपका, राइट, दो से तीन पॉइंट का स्टॉप लॉस है, ठीक है। आपने यहाँ पर ट्रेड इनिशिएट की, ट्रेड को एग्जीक्यूट किया, एग्जीक्यूट किया, तो आप देख सकते हो दो रुपए के स्टॉप लॉस में आपको यहाँ पर पैंतालीस रुपए तक के गया, मतलब सोलह रुपए में बाइंग की आपने पैंतालीस तक गया, मतलब तीस पॉइंट तक का प्रॉफिट हुआ। मतलब कि आपका पिछले जो प्रॉफिट और लॉस होता उससे तो तीन चार गुना, यहाँ पर आपका one is to three four five तक का अब कितना चला गया, मतलब पैसा आपका पचास गुना साठ गुना डबल हो, मतलब रिस्क एंड रिवॉर्ड देखा जाए तो पचास साठ का one is to fifty sixty का रिस्क एंड रिवॉर्ड यहाँ पर आपको देखने को मिला। मतलब कि अगर आपने यहाँ पर एक लॉट बाय किया होता सोलह रुपए पे और वो चला गया पैंतीस रुपए पे, राइट दोस्तों, तो आपको यहाँ पर कितना प्रॉफिट होता है आप अंदाजा लगा सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ कि स्टॉप लॉस तो आपका सिर्फ दो रुपए का था, मतलब कि पचास रुपए का स्टॉप लॉस था, बट आपका प्रॉफिट यहाँ पर हुआ है, अगर हम यहाँ पर फोर्टी फाइव माइनस सिक्सटीन करेंगे तो यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा कि 29 पॉइंट्स का यहाँ पर हमें प्रॉफिट हुआ। अगर हमें एक लॉट लेते, मतलब 50 क्वांटिटी लेते, तो 29 इंटू फिफ्टी करते हम, तो चौदह सौ पचास रुपए का यहाँ पर हमें प्रॉफिट देखने को मिले। कितने रुपए के स्टॉप लॉस पे? सौ रुपए के स्टॉप लॉस पे। तो आपने देखा कि जब आपको सिग्नल मिलेगा ना तो one is to one, one is to two तो कंफर्म होता है, हो सकता है एक आध दो बार स्टॉप लॉस हिट हो जाए, तो इसीलिए रूल्स को फॉलो करना, हमेशा कैंडल के लो पर अपना स्टॉप लॉस रख लेना, क्योंकि हम यहाँ पे scalping कर रहे हैं, ठीक है। स्टॉप लॉस छोटा रखना, क्वांटिटी, और मैं तो बोलूंगा एक लॉट में ही बाय कर, यहाँ पर हाफ ट्रेड करना, ठीक है। निफ्टी में भी एक लॉट में और बैंक निफ्टी में करो ज्यादा दो लॉट कर लेना बस।
सिर्फ एक या दो लोट में ट्रेड कीजिए तो आपको डेफिनेटली डेली का यहाँ पर पैसा बनेगा, डेली के आपके सिग्नल आपके अच्छा से मिलेंगे। चलिए ये सिग्नल कंप्लीट हो गया, अब हम फिर से देखेंगे यहाँ पर। अब यहाँ पर देखोगे आप बारह चौवन पर ये वाली कैंडल जो बनी बारह चौवन पर, ये कैंडल देखो आप बड़ी है, ठीक है, सैंतीस रुपए करीबन इसका हाई है और इसका लो छब्बीस रुपए, मतलब कि यहाँ पर आपको दस से बारह पॉइंट का स्टॉप लॉस होने वाला है। और आप यहाँ पर देख सकते हो प्रॉफिट आपको कितना अच्छा मिला, तिरसठ रुपए तक का, मतलब कि आपका यहाँ पर प्रॉफिट हुआ है one is to three four तक का प्रॉफिट यहाँ पर आपको देखने को मिला। फिर उसके बाद जब अगला सिग्नल हमें कहाँ पर देखने को मिला, अगला सिग्नल हमें मिला चौदह बजे की कैंडल, यहाँ पर चौदह बजे की कैंडल, मतलब कि आप बोल सकते हो दो बजे करीब, दो बजे हमें यहाँ पर अगला सिग्नल देखने को मिल गया। और यहाँ पर हाई आप देखोगे उनतीस रुपए है और लो नौ रुपये, उन्नीस रुपए, मतलब यहाँ पे फिर से हमें दस पॉइंट का, इसलिए मैंने यहाँ पर थंबनेल में लिखा था कि सिर्फ दस पॉइंट का स्टॉप लॉस, मतलब मिनिमम आपका जब बड़ी कैंडल बनेगी ना दस पॉइंट, दस से बारह पॉइंट का स्टॉप लॉस तो रहने ही वाला है। तो दस से बारह पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ तीस से चालीस पॉइंट यहाँ पर आपको आसानी से देखने को मिल जाते हैं, जो कि मिल रहे हैं। यहाँ पर भी सेम कंडीशन हमारी कितनी अच्छी अप्लाई हुई। आगे आप देखोगे चौदह अड़तालीस, मतलब दो बज के अड़तालीस मिनट कैंडल पर यहाँ पर भी आप देखो सिग्नल कैंडल जनरेट हुई और कितना अच्छा सिग्नल मिला आपको, प्रॉफिट देखने को मिला। तो दोस्तों ये थी हमारी स्ट्रेटेजी। अब आप बोलोगे मूविंग एवरेज है क्या? मूविंग एवरेज हमारा सेकंड कंफर्मेशन होता है। अगर कोई आपने ट्रेड ली, जैसे कि आपको यहाँ पर बारह कितने बजे की कैंडल, चौदह अड़तालीस, मतलब दो अड़तालीस कैंडल यहाँ पर ऊपर गई ना, तो आपने ऊपर ट्रेड ली, तो जब मूविंग एवरेज के ऊपर कोई स्टॉक आ जाता है तो इसका मतलब और बुल हो गया ना, तो सेकंड कंफर्मेशन के लिए हमारे पास यहाँ पर मूविंग एवरेज हमने लगा के रखा है कि इसके ऊपर चला जाता है ना तो हमें और कंफर्मेशन मिल जाता है। जैसे कि आप यहाँ पर देखो बारह बारह पे क्रॉसओवर हुआ, उसके बाद फिर बारह पंद्रह की कैंडल ने मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग दी थी, मतलब हमें डबल कंफर्मेशन मिल चुका है। यहाँ पर हम 90% एक्यूरेट हो चुके हैं कि हमारा ट्रेड जो है अपसाइड की ओर ही जाएगा, हम यहाँ पर प्रॉफिट बनाने वाले हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी स्ट्रेटेजी scalping की। रूल्स जो है सारे फॉलो करना, जैसे ही जो ऑक्सीलेटर है नीचे से ऊपर की ओर जीरो लाइन को क्रॉस करता है तो उस कैंडल के हाई पर बाय करना, लो पर अपना स्टॉप लॉस रखना, राइट दोस्तों। और क्वांटिटी सिर्फ एक लॉट में ही रखना, बैंक निफ्टी में करोगे तो दो लॉट रख लेना, बस एक या दो लॉट से ज्यादा कम यहाँ पर रिस्क मत लेना, ठीक है। रूल्स को फॉलो करोगे तो ही आपका पैसा बनेगा, विदाउट रूल्स फॉलो किए आप माइनस में ही जाओगे। आप सोचो कि मैं ज्यादा क्वांटिटी ले लूँ, दो तीन सौ को स्टॉक ले लूँ, तो फिर ये क्या है, scalping strategy है, पैसा जल्दी जल्दी बनाने वाली है, बिगिनर्स के लिए है, ठीक है। तो यहाँ पर आप जितने कम लॉट से ट्रेड करोगे उतने ज़्यादा सेफ रहोगे। पैसा बनाने से ज़्यादा महत्वपूर्ण, ज़्यादा इंपॉर्टेंट पैसे को बचाना है, आपके कैपिटल को बचाना है। तो उस चीज़ को ध्यान रखते हुए एक या दो लॉट से ट्रेडिंग करो, स्टॉप लॉस कैंडल के नीचे ही रखो, ठीक है। तो आई होप स्ट्रेटेजी आपको समझ में आई होगी। ऐसी और स्ट्रेटेजी, ऐसी scalping strategy को और आप चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना। और ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और वीडियो अच्छा लगा हो, नॉलेजफुल लगा हो, आपको स्ट्रेटेजी समझ में आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना, क्योंकि दोस्तों आपका लाइक ही हमारे लिए अप्रिसिएशन होता है, उसी से हमें मोटिवेशन मिलता है कि हाँ हमारे व्यूअर्स को हमारी वीडियो पसंद आ रही है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में नए नॉलेज के साथ, तब तक बने रहिए हमारे channel knowledge of stock market के साथ।